गाइस, अगर आपके पास भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट है और आप घर बैठे ही आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लस में हेल्पफुल है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे आप घर बैठे आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। हेलो गाइस, मेरा नाम है अनीक, आप सभी का स्वागत है इस नई वीडियो में। गाइस, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास से बेल आइकन को ऑन करके ऑल पर सेट कीजिएगा, क्योंकि आप सबके लिए इसी तरीके की वीडियो लेके आता रहता हूं। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं।
तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपके अकाउंट के साथ इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर्ड होना चाहिए। अगर आपके अकाउंट के साथ इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर्ड नहीं है तो ऐसे केसेस में आप ऑनलाइन प्रोसेस से आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज नहीं कर सकते हैं। अगर आपके अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग रजिस्टर्ड है तो सबसे पहले आपको retail dot online S B I dot com slash retail slash log in dot H T M L इस वाले यू आर एल को ओपन कर लेना है। जैसे आप इस वाले यू आर एल को ओपन करते हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की इंटरनेट बैंकिंग के पेज पर आप पहुंच जाएंगे। तो आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा और आपको एक ऑप्शन शो करेगा कंटिन्यू टू लॉगिन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू टू लॉगिन पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद अपना यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा फिल करना है और आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आप इंटरनेट बैंकिंग के अंदर लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको कई तरह के ऑप्शन शो करेंगे जिसमें से आपको एक प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके पास कई सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। तो अब आपको पर्सनल डिटेल्स और मोबाइल वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे आप पर्सनल डिटेल्स और मोबाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं उसके बाद अब आपको अपना प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पे टाइप कर देना है। जैसे आप अपना प्रोफाइल पासवर्ड टाइप करेंगे उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपका डिस्प्ले नेम, ईमेल आईडी और करंट मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड दिख जाएगा। अब आपको राइट साइड में आपको कई सारे ऑप्शन दिख जाएंगे जिसमें से आपको क्लिक करना है change mobile number domestic only through OTP ATM contact centre. जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद अब आप यहाँ पे अपना नया मोबाइल नंबर टाइप कर सकते हैं। जो आपको रजिस्टर करना है वो मोबाइल नंबर आपको टाइप कर लेना है। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद अब आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको verify and confirm your mobile number का एक ऑप्शन दिखेगा। अब आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे तीन तरीके से आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। पहला ऑप्शन है बोथ ओटीपी, यानी कि आपके पास पुराना मोबाइल नंबर और नया मोबाइल नंबर आना चाहिए तभी आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन का मतलब ये है कि आपके पास अगर एटीएम कार्ड है तो आप एटीएम मशीन में जा करके एक रेफरेंस नंबर को आप अप्रूव करके आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन का मतलब है कि कॉन्टैक्ट सेंटर, यानी कि बहत्तर घंटा के अंदर आपको कॉन्टैक्ट सेंटर द्वारा एक कॉल आएगा, उसके बाद कुछ डिटेल्स वो आपसे पूछेंगे। डिटेल्स वेरीफाई होने के बाद इंस्टेंटली आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर को चेंज कर दिया जाता है। तो यहाँ पे सबसे जो अच्छा ऑप्शन है वो है बाई बोथ ओटीपी, क्योंकि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप दोनों मोबाइल नंबर से एक मैसेज सेंड करके आप अपने अकाउंट में मोबाइल नंबर को रजिस्टर कर सकते हैं। तो मैंने सेलेक्ट कर दिया है बाई बोथ ओटीपी। अब आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको फिर से प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप दोबारा से प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपके अकाउंट में जितने भी कार्ड्स एक्टिव होंगे, डेबिट कार्ड, वो आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे मेरे अकाउंट में एक कार्ड अभी एक्टिव है, आपको इस वाले कार्ड को चूज़ कर लेना है और आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको सारी डिटेल्स फिल करने लिए है, जैसे कि कार्ड की डिटेल्स, कार्ड होल्डर, पिन और कैप्चा, और उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है।
जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करते हो तो आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होता है। अब ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल कहने का मतलब ये होता है कि जो आपने प्रोसेस कंप्लीट किया है मोबाइल नंबर चेंज करने का, वो सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके नए वाले मोबाइल नंबर प्लस में पुराने वाले मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस रिसीव होगा। अब एसएमएस में एक्टिवेट लिखा होगा, रेफरेंस नंबर लिखा होगा और ओटीपी लिखा होगा। दोनों मोबाइल नंबर में आपको अलग अलग ओटीपी दिखेंगे। अब दोनों मोबाइल से आपको छप्पन छिहत्तर छिहत्तर पर सबसे पहले एक्टिवेट लिखना है, रेफरेंस नंबर लिखना है और उसके बाद आपको ओटीपी लिखना है और सेंड कर देना है। जैसे आप छप्पन छिहत्तर छिहत्तर पर मैसेज सेंड कर देते हो एक्टिवेट रेफरेंस नंबर और ओटीपी, तो आपके पास सक्सेस का मैसेज रिसीव होगा और आपके अकाउंट में इंस्टेंटली नया मोबाइल नंबर को अपडेट कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप घर बैठे आप अपने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में आसानी से मोबाइल नंबर को अपडेट कर सकते हो। तो उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके पास से बेल आइकन को ऑन करके ऑल पर सेट कीजिएगा, क्योंकि आप सबके लिए इसी तरीके की वीडियो लेके आता रहता हूँ। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट में डाल बताइएगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।